नमस्कार बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार Bandhan Pathshala यूट्यूब चैनल पे। मैं अजीत। तो हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे झारखंड बोर्ड क्लास 10th subject science का न्यू सिलेबस के बारे में, जो आपका जो 2024 में एग्ज़ाम होने वाला है। कब होने वाला है? 2024 में, ठीक है। उसके सिलेबस के बारे जो न्यू पैटर्न जो कि लागू किया गया है उसका न्यू सिलेबस के बारे में बात करेंगे। तो डिटेल से हम लोग देखेंगे कि आपका जो एग्ज़ाम पैटर्न कैसे रहने वाला है, ठीक है। क्वेश्चन मतलब कि कितना अध्याय आपको पढ़ना पड़ेगा, कितने कितने पार्ट होते हैं, सारे इस वीडियो में डिस्कस किए हैं। तो आप लोग इस वीडियो के साथ बने रहिए और वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए। देखिए इसमें मेरा एक इस वीडियो में जो कि टारगेट है मेरा 1000 लाइक आवे, तो आपके मदद से आ सकता है। तो इस वीडियो को आप ज़रूर शेयर करें अपने दोस्त के साथ, ओके। तो ये हो सकता है इस वीडियो का जो टारगेट हमारा कितना है, 1000 लाइक। तो आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें अपने फ्रेंड्स ताकि उनको भी इनकी जानकारी मिल सके। देखिए देखा जाए तो जो किसी भी सब्जेक्ट का सिलेबस को जानना बहुत ही महत्व होता है। उस अगर यदि उस अगर यदि आप उस सब्जेक्ट को पढ़ने जाते हैं तो, तो सबसे पहले सिलेबस को जानना बहुत ही क्या होता है, महत्वपूर्ण होता है। तो आप लोग अगर झारखंड बोर्ड से बिलोंग कर रहे हैं और मैट्रिक एग्जाम 2024 में देने वाले हैं तो ठीक है, तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इस चैनल पे आपको कंप्लीट सिलेबस आपके बोर्ड एग्जाम से पहले आपको दे दिया जाएगा। दे, देखा जाए तो जो कि हमारा झारखंड बोर्ड जो कि एग्जाम लिया जाता है क्लास टेंथ का, जो कि है आ, आपका फरवरी का लास्ट वीक या तो मार्च के पहला वीक में आपका लिया जाएगा। तो आपको जो कि दिसंबर, जो इकतीस दिसंबर से पहले आपका कंप्लीट सिलेबस आपको इस चैनल के माध्यम से दे दिया जाएगा। तो आप लोग इस चैनल के साथ जरूर जुड़िए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलिए और अपने दोस्तों को एक ज़रूर इस वीडियो को शेयर करें ताकि उनको भी इनकी जानकारी मिल सके। तो चलिए आज की जो हमारा टॉपिक है उसको स्टार्ट करते हैं। जो हमारा टॉपिक क्या है कि सिलेबस को जानेंगे कि जो विज्ञान का जो सिलेबस होने वाला है क्लास टेंथ के लिए झारखंड बोर्ड, क्या क्या आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, और कैसा पैटर्न रहने वाला है। देखिए सबसे पहले क्या विज्ञान जो किया है, क्या है ये जो विज्ञान है ना साइंस, उसको जो है तीन भाग में बांटा गया है, ठीक है। कितने भाग में? थ्री पार्ट में आपका बांटा गया है, जो कि आपका एक रासायनिक विज्ञान जिसे हम लोग क्या, क्या कहते हैं, रासायनिक शास्त्र भी बोला जाता है, ठीक है। उसी प्रकार से भौतिक विज्ञान, उसको उसको भी भौतिक शास्त्र बोलते हैं, और जो कि आपका है जीव विज्ञान, ठीक है। आपका तीन पार्ट में आपका साइंस को बांटा गया है। तो पहला पार्ट आपका क्या होता है, रासायनिक विज्ञान, दूसरा भौतिक विज्ञान और तीसरा जीव विज्ञान, ओके। तो देखिए इसमें देखा जाए तो आप लोगों की जो एग्जाम जो होने वाला है, ठीक है, आपका जो 2024 में झारखंड बोर्ड में आपका जो कि 80 नंबर आपका जो कि है आपका थ्योरी में लेने वाला है, ठीक है, थ्योरी, और 20 नंबर क्या आपका हो जाएगा प्रैक्टिकल, जो कि आपको स्कूल से लिया जाएगा। तो उस प्रकार से कितना हो जाएगा आपका 100 नंबर जो कि आपका जो कि है साइंस में आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो समझ में आ चुका होगा जो कि 80 नंबर क्या आपका थ्योरी में लिया जाएगा और जो कि है प्रैक्टिकल आपका 20 नंबर जो कि आपका स्कूल में आपका लिया जाएगा। तो ये भी है, इसमें आपका दो पार्ट आपका एग्जाम लेने वाला है, जो कि इसमें देखा जाए तो आपका जो कि है 40 नंबर क्या होगा आपका सब्जेक्टिव होगा और 40 नंबर क्या होगा आपका ऑब्जेक्टिव होगा, ठीक है। दो टर्म में, मतलब कि एक ही दिन में आपका दो, दो टर्म में आपका एग्जाम लिया जाएगा, जिस प्रकार से 2023 में बोर्ड एग्जाम में लिया था। तो 2024 में आपका इस तरह से होने वाला है, जो कि ऑब्जेक्टिव 40 रहने वाला है और सब्जेक्टिव का क्वेश्चन कितना रहने वाला है, 40 रहने वाला है, आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। देखिए इसमें अब बात करते हैं कि देखिए जो हमारा जो कि क्या है रासायनिक विज्ञान, ठीक है, केमिस्ट्री में, केमिस्ट्री में क्या हमें कितना नंबर का क्वेश्चन आपका बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलेगा, क्या कभी क्या करते हैं इससे आपका 26 नंबर आपको बोर्ड एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, 26 नंबर। और इसमें कभी कभी क्या करते हैं इसका 27 दे दिया जाता है और इसका जो किया क्या 27 नंबर आपका, जो कि बायोलॉजी में आपका जो कि फिक्स रहता है 27 नंबर आपका पूछा जाता है, ठीक है। और केमिस्ट्री और केमिस्ट्री और फिजिक्स में क्या करते हैं, कभी कभी क्या करते हैं कि आपका जो कि है कभी कभी इसमें क्या करते हैं, कभी इसमें 27 कर दिया जाता है और कभी इसमें 26 नंबर का जो अंक जो कि आपका क्वेश्चन आपका एग्जाम में पूछा जाता है। तो देखिए इसमें देखा जाए तो इस ऐसे क्यों किया गया है, कभी इसमें 26 कभी 27 और इसमें फिक्स 27 क्यों है, इसके बारे में आपको आगे इस वीडियो में बतलाया हूँ, तो आप लोग बने रहिए, ठीक है, मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो देखिए क्यों क्या जाता है छब्बीस सत्ताईस, इसके बारे में आपको पता चल जाएगा कुछ ही मिनटों में। देखिए देखिए तो आपको यह मतलब कि आपको याद क्या रखना है, जो केमिस्ट्री है केमिस्ट्री में आपको कितना 26 नंबर या तो कभी कभी 27 पूछा जाता है, और फिजिक्स में क्या 27 नंबर कभी कभी 26, मतलब कि अगर आपका केमिस्ट्री में 26 नंबर का आएगा, ठीक है, तो 27 नंबर आपका फिजिक्स से आएगा, ठीक है, और जो कि बायोलॉजी आपका फिक्स है 27 नंबर। और अगर यदि रासायनिक विज्ञान से अगर केमिस्ट्री से आपका जो सत्ताईस नंबर आया तो आपका जो कि भौतिक विज्ञान से क्या आ जाएगा आपका छब्बीस नंबर क्वेश्चन आएंगे। तो क्यों आएंगे इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे किए हैं इस वीडियो में, तो आप लोग बने रहना, ठीक है। चलिए आज का जो कि पहला टॉपिक क्या है हमारा, जो कि है पहला पार्ट हमारा है रासायनिक विज्ञान केमिस्ट्री, ठीक है। इससे इसमें आपको क्या क्या पढ़ना पड़ेगा, देखिए जो कि आपका ये जो आपका ये अध्याय का नाम है, ठीक है, क्या ये सब अध्याय का नाम है, ठीक। जो कि पहला अध्याय क्या है आपका, जो पहला अध्याय क्या है, रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण के बारे में इसमें जानेंगे, रासायनिक परिवर्तन के बारे में जानेंगे, ठीक है। इसमें संतुलित कैसे किया जाता है समीकरण उसके बारे में जानेंगे, और अभिक्रिया के बारे कितने जो सारे अभिक्रिया होते हैं उनके बारे में मतलब कि इस, इस अध्याय में हम लोग पढ़ेंगे। तो आपको सारा कंप्लीट इस चैनल के माध्यम से करवा दिया जाएगा एग्जाम से पहले, तो आप लोग ठीक है बने रहिए, वीडियो को जितना हो सके अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी इनकी जानकारी मिल सके। तो देखिए आपका अगला क्या है, अगला अध्याय सेकंड जो कि क्या है, अम्ल क्षारक एवं लवण, ठीक है। क्या है हमारा अगला जो कि है अध्याय, सेकंड अध्याय क्या है, अम्ल क्षारक एवं लवण, ठीक है। और तीसरा जो कि है धातु एवं अधातु के बारे में हम लोग जानेंगे इसमें, ठीक है। और जो कि चौथा क्या है, कार्बन एवं उनके यौगिक। तो ऐसे देखा जाए तो हमारे जो कि रासायनिक जो परिवर्तन जो कि रासायनिक विज्ञान है, ठीक है, इसमें हमारा कितना अध्याय है टोटल, जो कि इसमें देखा जाए तो आपका आपका फोर अध्याय इसमें आपको इसमें पढ़ना पड़ेगा। टोटल कितना, चार अध्याय। पहला क्या होता है रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण, दूसरा क्या होता है अम्ल क्षारक एवं लवण, और तीसरा क्या धातु एवं अधातु और कार्बन एवं उनके यौगिक के बारे में हम लोग इसमें पढ़ेंगे। तो आप लोग इसको स्क्रीनशॉट कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं जो कि अगला हमारा पार्ट क्या है, फिजिक्स है, ठीक है, मतलब कि भौतिक विज्ञान, ठीक। इसमें हमें क्या टोटल, इसमें टोटल हमें कितना पढ़ना पड़ेगा, हमें हमें इसमें फोर्थ अध्याय इसमें पढ़ना पड़ेगा, जो कि अध्याय है इसमें एट। सर आप बोलिएगा कि देखिए यहाँ पे आप लोग बोलिएगा कि यहाँ तो था क्या फोर्थ था, अब डायरेक्ट आ गया यहाँ पे अध्याय नाइन्थ आ गया। तो देखा जाए तो जो आपका फाइव अध्याय है उसको बायोलॉजी में रखा गया, ठीक है। इसके बाद इसको मतलब आपको बतलाएंगे, ठीक है। इसमें इसके बाद क्या फिजिक्स के बारे में बता रहा जो कि अध्याय नंबर आपका जो बुक है आपका नाइन्थ है, जो कि इसमें प्रकाश परावर्तन तथा अपवर्तन के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें लाइट के बारे में पढ़ेंगे, जैसे मतलब कि जैसे रोशनी, जैसे लाइट, जैसे कि अभी जो आपके घर में जो लाइट जल रहा है उसके बारे में पढ़ेंगे इसमें, ठीक है। प्रकाश का परावर्तन अपवर्तन के बारे में इसमें काफ़ी डिटेल से मैं आपको बताने वाला हूँ चैनल के माध्यम से, तो आप लोग चैनल के साथ बने रहना, ठीक है। देखिए आपका जो अगला अध्याय क्या है टेंथ, यानी कि मानव नेत्र तथा रंग बिरंग संसार। ये मानव नेत्र के और रंग बिरंग संसार के बारे में इसमें जानेंगे। इसमें देखा जाए तो जो व्यक्ति जो कि किसी कारण से किसी वस्तु को देख नहीं पाते उसके बारे में काफ़ी डिटेल से इसमें बतलाया गया है, ठीक है। ऐसे देखा जाए तो जो क्लास टेंथ का जो कि सिलेबस है क्लास नाइन से काफ़ी ईजी है, ठीक है। तो आप लोग बने रहना, चलिए, और अच्छे से पढ़िए। आप अगर यदि एग्जाम में अच्छा नंबर लाना चाहते हैं तो आज से आप पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है ना। देखिए आपका अध्याय क्या है अगला, अगला जो कि इलेवन जो कि है आपका विद्युत, इसमें विद्युत के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। विद्युत आप लोग प्रचलित है ही है, विद्युत क्या है, ठीक है। चलिए इसका अगला जो कि क्या है ट्वेल्थ जो कि अध्याय आपका है विद्युत धारा के चुंबक प्रभाव के बारे में इसमें पढ़ेंगे, ठीक है। विद्युत धारा के चुंबक प्रभाव के बारे में इसमें डायनेमो के बारे में इसमें पढ़ेंगे, ठीक है ना। बहुत सारे इसमें पार्ट दिया गया विद्युत धारा के चुंबक प्रवाह के बारे में, बड़े बड़े जो कि आपका जो मोटर हो गया, ठीक है, इसमें चुंबक के कैसे काम करता है उसके बारे में हम लोग इस अध्याय में जो कि अध्ययन करने करेंगे, ठीक है। तो चलिए जो कि इस तरह से आपका जो कि फिजिक्स का पार्ट हो गया, तो फिजिक्स पार्ट में कितना आपका टोटल प्रश्न संख्या कितना, ये अध्याय संख्या आपका चार टोटल आपका अध्याय फिजिक्स में हो गया, ठीक है। अब चलिए आप देखते हैं आपका जो कि है अगला पार्ट क्या है, जीव विज्ञान बायोलॉजी, ठीक है। इसमें आपका टोटल कितना है, फाइव अध्याय है, ठीक है। मतलब कि इसमें चैप्टर चैप्टर आपको फाइव पढ़ना पड़ेगा। इसमें फाइव जो कि है पहला जो कि है जैव प्रक्रम, ठीक है ना, और जो कि आपका जो सिक्स है क्या है नियंत्रण एवं समन्वय, और जो कि सेवन जो कि आपका जीव जनन कैसे करते हैं इसके बारे में हम लोग अध्ययन करेंगे इसमें, और इसमें एट जो कि आपका अनुवांशिकता के बारे में, और जो कि थर्टीन आपका जो कि हमारा पर्यावरण के बारे में इसमें अध्ययन करेंगे। तो देखिए इसमें देखिए आपको बोले थे ना कि इसमें आपको टोटल कितना आपका अध्याय, इसमें आपका जो कि है फाइव अध्याय इसमें आपको टोटल आपको इसमें पढ़ना पड़ेगा। कितना, फाइव अध्याय आपको इसमें टोटल पढ़ना पड़ेगा। ये अध्याय को पढ़ने के बाद जो कि आपका टोटल नंबर कितना आएगा, आपका सत्ताईस नंबर आएगा। कभी आपने अभी गौर किए, देखिए इसमें सत्ताईस नंबर क्यों आएगा, इसमें सत्ताईस अंक, क्योंकि देखिए इसमें इसमें अध्याय कितना आपका फाइव है, ठीक है। इसीलिए मैंने आपको बोला था कि देखिए इसमें क्या था, बायोलॉजी में कितना था आपका, बायोलॉजी में आपका सत्ताईस अंक जो कि आपका फिक्स रहता है, और इसमें क्या होता था, कभी कभी इसमें चेंज होता था, होता था ना, इसमें क्या होता था, इसमें अंक जो कि है चेंज होता था। क्यों होता था? क्योंकि देखा जाए इसमें टोटल, टोटल जो कि इसमें अध्याय कितना है, फोर्थ अध्याय है, और इसमें भी आपका कितना है, फोर्थ अध्याय है, है ना, और इसमें टोटल कितना अध्याय है आपका, फाइव अध्याय है, ठीक है। तो इसीलिए आप इसमें क्या है, इसमें फिक्स था आपका सत्ताईस नंबर, ठीक है। और इसमें कभी कभी क्या करते थे, अगर यदि सत्ताईस नंबर इसमें पूछता था तो इसमें छब्बीस नंबर आपका, अगर यदि सत्ताईस नंबर फिजिक्स से पूछा था तो आपका जो कि पूछने वाले हैं रासायनिक अभिक्रिया से, जो कि रासायनिक विज्ञान से, जो कि केमिस्ट्री से आपका जो कि छब्बीस नंबर पूछे जाएंगे। अगर यदि इसमें सत्ताईस नंबर पूछेगा तो इसमें आपका छब्बीस नंबर आपका इसमें क्वेश्चन पूछेगा, क्योंकि इसमें अध्याय आपका कितना है, फोर्थ अध्याय बराबर अध्याय, इसलिए कभी क्वेश्चन को इधर उधर कर दिया जाता है, ठीक है। और इसमें आपका फिक्स जो कि इसमें एक अध्याय आपका अधिक है, इसी कारण से जो कि इसमें क्या था, इसका फिक्स रहा था कि आपका बायोलॉजी से आपका सत्ताईस नंबर ही आपको पूछे जाएंगे। तो आई होप आपको ये वीडियो समझ में आ चुका होगा। तो तो आप लोग इस वीडियो को अपने दोस्त के साथ जरूर शेयर करें ताकि उनको भी इनकी जानकारी मिल सके। तो चलिए मिलते हैं और एक न्यू वीडियो में, तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।